हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं The Winning Edge डिफेंस। और बहुत जो चर्चा में टॉपिक है उस पर वीडियो बनाने का हमें बड़ा फायदा होता है क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर बढ़ते हैं और थोड़ी हलचल होती है चैनल पे। अब एक जो नाइनटीन्थ new sainik school आया, nineteenth new kid on the block बोलते हैं, banas sainik school, इसका जो सेशन है वो 24 जुलाई से शुरू हो रहा है। तो मेरे पास इतने लोगों के व्हाट्सएप मैसेज आते हैं, इतने लोगों ने कमेंट में पूछा है कि हमारे को मेल आया है, हमने फॉर्म भर के भेजा है, क्या हमारे बच्चे का होगा कि नहीं होगा। और मैंने इतने वीडियोस में बताया है कि जी जिनके भी 180, 190 नंबर हैं उनके चांसेस बहुत कम है, 210, 220 हैं, फिर भी आएगा क्योंकि आपने नंबर ऑफ सीट्स देखना है। Number of seats Banas Sainik school में केवल 80 हैं, जिसमें 72 जो हैं बॉयज़ की हैं और 8 गर्ल्स की हैं। ये भी ध्यान रखना है आपने। मेल तो उन्होंने हज़ारों लोगों को भेज दिए और जब लास्ट वीडियो में मैंने बताया था ये मेल भेजा गया है सैनिक स्कूल बालाचड़ी द्वारा। सैनिक स्कूल बालाचड़ी इनका जो मदर स्कूल है, जो गाइड स्कूल है, जो मेंटोर स्कूल है, वो है। अब मैं एक प्रश्न पूछना चाहता हूं कि आपको अपने बच्चे को सैनिक स्कूल में भेजने की इतनी उतावली क्यों है? आपके बच्चे के 155 नंबर आए हैं, 155, जबकि हाईएस्ट जो गए हैं 300 में से 292 गए हैं। तो आप देखिए कि जब एनडीए के लिए अपीयर करेंगे, ये बच्चा भी अपीयर करेगा, और मैं ये नहीं कह रहा कि ये नहीं होगा, लेकिन इसके होने के चांसेस ज़्यादा हैं डेटा को देखते हुए, स्टैटिस्टिक्स को देखते हुए। और ये अभी new sainik school है और banas sainik school ने अपने आप, उनके जो प्रिंसिपल साहब से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा है अभी हम मेडिकल कॉलेज जो है हमारा, उसी का जो हॉस्टल है उसी का टॉप फ्लोर खाली कर दिया है, क्लासरूम वगैरह हमने कर दिए हैं, अभी प्रॉपर सैनिक स्कूल बनने में इनको टाइम लगेगा। तो बहुत ज़्यादा उतावली parents, I don't know why this thing, मेरे सर 130 नंबर आए हैं बच्चे के, banas sainik school में हो जाएगा। वो ऐसा कोई लोकसभा की सीट नहीं मिल रही है आपके बच्चे को कि आपने सैनिक स्कूल में उसको डालना ही डालना है। आपके बच्चे ने करा, रिटन एग्जाम पास किया, बहुत अच्छा है। ये सारे बच्चे जो ये भी लाया है और जो ये भी लाया है, ये अपनी एज के सब बच्चों से बहुत आगे निकल चुके हैं। कंपटीशन इनके दिमाग में आ चुका है और पूरा जीवन हमने किसी ना किसी से कम्पीट करते ही रहना है, तो ये बिल्कुल सही जा रहे हैं। अब मैं चाहूँगा बड़ा सोचा समझा निर्णय ले। अच्छी बात क्या है, बनस के प्रिंसिपल साहब ने हमसे बात करी, अमूल वाले, अमूल जो है ए, संस्था अमूल तो अरबपति संस्था है और ये दो साल में बिल्कुल ही फाइव स्टार स्कूल भी बना देंगे, ऐसा मेरी उम्मीद है। लेकिन अभी के लिए जो उनका मेडिकल कॉलेज है उसमें आपके बच्चे को रहना है। अभी स्पोर्ट्स फील्ड, स्विमिंग पूल, ये सब आने में टाइम है उनके। मुझे लगता है कि जब ये वीडियो आप देख रहे हैं तो प्रिंसिपल साहब जो फौजी व्यक्ति आने वाले हैं, कर्नल साहब आने वाले थे एक रिटायर्ड, वो आएंगे। एक ब्रिगेडियर साहब की मैंने बात की थी पिछले वीडियो में भी, हमारे अच्छे मित्र हैं। तो बनस का जब से ये बातचीत हुई है मेरे दिल में थोड़ी हिम्मत आ गई। लेकिन आप सोचते हैं कि कर्नल अमरदीप बताएं कि हम भेजें कि नहीं भेजें, मैं ऐसा बताने की स्थिति में नहीं हूँ। आपको कॉल भी आ जाता है। अब ये ए, सब लोग जानना चाहते थे कि कब आएगा, तो पंद्रह जुलाई है, मुझे लगता है सोलह भी हो सकता है, सत्रह भी हो सकता है, कि अगर चौबीस जुलाई को उन्होंने टर्म स्टार्ट करनी है तो इससे पहले दो काम और रह गए। एक आपको बुलाया जाएगा, आपका मेडिकल होगा, आपका डॉक्यूमेंटेशन चेक होगा और आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, फीस जमा करेंगे आप और फिर एडमिशन होगा, जिसमें आप मान लीजिए दस दिन का समय लगना चाहिए। इसलिए मैंने कहा कि चौबीस जुलाई है तो पंद्रह जुलाई तक जिस जिसने जाना है, जिन जिन का नाम आ गया है उसको कॉल चला जाएगा, मेल चला जाएगा। बारी बारी आप मुझे करके, फ़ोन करके या व्हाट्सएप मैसेज करके, मैं तो बनस सैनिक स्कूल का नहीं हूँ, मेरे से कोई लेना देना नहीं है उनका, वो अच्छे हैं ख़राब हैं। जब आप वहाँ जाएंगे तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा वहाँ पर वीडियो भेजें, वहाँ की जो चीज़ आपको समझ आती है लिखें, ताकि और पेरेंट्स के साथ हम अच्छी से अच्छी तरीके से जानकारी हम वो कर सकें। जो पेरेंट्स हैं उनके लिए मैंने लास्ट में एक वीडियो जो बनाया था कि बच्चे सैनिक स्कूल क्यों छोड़ रहे हैं, तो सैनिक स्कूल ज़ीरो से शून्य शून्य से लेकर सौ तक के नंबर वाले सैनिक स्कूल सारे हैं। क्या रेटिंग आप देते हैं, आप जब वहाँ जाएंगे आपको पता लगेगा। मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, फी जमा करने से पहले और टीसी जमा करने से पहले, ये फिर फंस जाते हो आप। एक बार एक दिन का समय लें, वो तो आपको कहेंगे अभी जमा करो, फटाफट करो, लेट हो जाएगा, ये हो जाएगा। अरे रुक जाओ यार, लोकतंत्र है हमारा देश, ऐसे कोई ज़बरदस्ती आपको घसीट नहीं सकता, आपके पैसे छीन नहीं सकता। ये करना आवश्यक है कि आपने स्कूल की रेकी खुद करनी है, पूरी जानकारी प्राप्त करके ही। आपका बच्चा भी दस से लेकर ग्यारह साल की उम्र के बीच का ही है। एक एयरफोर्स के व्यक्ति हैं, उन्होंने कहा मैंने सैनिक स्कूल में डाल दिया, नाम नहीं लूंगा सैनिक स्कूल का नहीं उस व्यक्ति का, लेकिन उनका बच्चा को अस्थमा या सांस का प्रॉब्लम था और ज़्यादा एग्रेवेट हो गया। मैंने उनको आंखें बंद करके कहा, मैंने कहा बच्चे को ले लो, बच्चा इंपॉर्टेंट है, बाकी देखी जाएगी। और बच्चा लाया गया, नाइन्थ में निकल जाएगा। नाइन्थ में बच्चा तेरह साल का हो चुका है, थोड़ा और स्टेबल हो गया है, थोड़ा और मजबूत हो गया है, शारीरिक तौर पर फिट हो गया है। और बाकी पेरेंट्स को मैंने बताया ये जो समय वेस्ट ना करें, हमारा बच्चा जी सैनिक स्कूल में निकल के उसको दौड़ाओ, उसको थोड़ा दंड बैठक कराओ, उसको दूध पिलाओ, उसको अकेले काम करने की आदत डालो। बिल्कुल रोना धोना नहीं शुरू करना है। बच्चा तो रोएगा ही, वो दस साल का बच्चा है, लेकिन ये गलती पेरेंट्स की है। अगर आप बच्चा मेंटली वीक है, साइकोलॉजिकली वीक है, उसको आप पीछा छुड़ाने के लिए सैनिक स्कूल या किसी ऐसे हॉस्टल में डाल देते हैं। सब हॉस्टल में जहाँ भी सीनियर है थोड़ा बहुत लेफ्ट राइट चलता ही रहता है। उसको रैगिंग कहें, उसको आइस ब्रेकिंग कहें, उसको तंग करना बोलें, वो शुरू में सबके साथ होता है। मेडिकल कॉलेज में, आईएमए में, एनडीए में हमारे सीनियर्स हमारे साथ बहुत सारे वो करते हैं, वो सब एक हिस्सा हम ट्रेनिंग का हिस्सा मानते हैं। वो कहेगा दौड़ो, यहाँ पर खड़ा नहीं होगा, इधर दिखेगा नहीं। हमें तो सुबह तीन बजे बोलता है बाथरूम में कोई आएगा नहीं, हम तीन साढ़े तीन बजे बाथरूम से निकल ही जाते थे। कहने को तो ह्यूमन राइट वायलेशन है, लेकिन फिर फौजियों की ट्रेनिंग कैसे कराएंगे? तो आपने ये जो समय है, और ये वीडियो वो लोग पक्का देखें जिनके बच्चे अभी सैनिक स्कूल जाने की तैयारी कर रहे हैं। अपने बच्चे को भाई साहब फिजिकल, मेंटल, साइकोलॉजिकल बिल्कुल स्ट्रांग बनाना है। माएँ पीछे भाग रही होती हैं, मेरा बेटा पराठा नहीं खा रहा, दूध नहीं भरा है, उसको बोलो भूखा रहा है यार, नहीं खा रहा। तो सैनिक स्कूल में कोई नहीं मिलेगा इस प्रकार से पीछा कर रहा है। अगर आपके बेटा नखरा है, मैं ये सब्जी नहीं खाता, वही सब्जी बनेगी वहां पर हफ्ते में चार दिन, फिर क्या करिएगा? तो ये कहना कि सेनाएं गलत कर रही हैं, एडमिनिस्ट्रेशन, दूसरों को दोष देना तो बहुत ही आसान है। आप पहले खुद देखो ना वहाँ भेजना है कि नहीं भेजना। अगर वो ठीक ठाक लग रहा है, आपको लग रहा है कि भाई सबका मोराल ठीक है, एक सैनिक स्कूल जहाँ कोई इंसिडेंट हुआ वहीं दूसरा बच्चा कह रहा है भाई मुझे तो कुछ भी नहीं हुआ, तो उससे मैं क्या पता लगा, हमें क्या पता लगता है? हमें पता लगता है कि एक बच्चे का मेंटल मेकअप वीक हो सकता है। अगर आपके बच्चे का मेंटल मेकअप वीक है, वो 280 नंबर भी लाया है, तब भी मैं रिकमेंड करूंगा उसको ऐसी जगह ना भेजें वहाँ बच्चा टूट जाएगा। तो थोड़ा है, शेर है, <laughs> मजबूत है, भागिए। मैंने तो अपना उदाहरण दिया था कि बारहवीं के बाद एक साल का ब्रेक लेके जब मैं एनडीए गया, मेरे से एनडीए को शुरू में एक डेढ़ महीना झेलना, भाई टांगे दर्द, खाने का पता नहीं कहाँ है, क्या पता ही नहीं होता था, लगता था पता नहीं कहाँ नर्क में आ गया। इतना ज़्यादा टफ होता है रूटीन, सोने को नहीं मिल रहा है, आप खड़े खड़े राइफल पकड़ के सो जाते हैं, इतना बुरा हाल होता है व्यक्ति का, क्योंकि ये मिलिट्री अकेडमीज़ हैं, ये कोई प्राइवेट कोई कॉलेज नहीं है कि जहाँ पर पैम्पर किया जाएगा और कोई मेस वाला बटर और रोटी लेके पीछे भाग रहा हो, कुछ नहीं होगा। रोटी मिलेगी, लंगर की रोटी लंगर वाली होती है, पतली रोटी होती है, उसको झाड़ झूड़ के वो खा लो। तो थोड़े शक्ति अपने एटीट्यूड में लाएं, तब तो आप बिल्कुल सही लाइन पे जा रहे हैं। और बनस सैनिक स्कूल है, नए सैनिक स्कूल है, जब तक आपने अपनी जांच पड़ताल खुद नहीं कर ली, मेरा सब सब सेकेंडरी इन्फॉर्मेशन है, मेरे को कोई गलत इन्फॉर्मेशन भी दे सकता है। वो प्रिंसिपल साहब किसी स्कूल क्या कह सकता है, अरे ये कर्नल साहब है, इनको ज़रा फ़ोन करो, पेरेंट बन के इनको बताओ कि बहुत अच्छा है, मैं तो वही बोल दूंगा। तो वो सुनने के बाद भी आपने ये जो रेटिंग है, स्कूल की रेटिंग खुद करनी है और तब बच्चे को छोड़ना है। अच्छे से अच्छा स्कूल भी है, वहाँ पर भी जाकर तीन महीने, पूनम भंडारी मैम का वीडियो है, वो सैनिक स्कूल घोड़ाखाल में बीस साल पढ़ाया उन्होंने, उनका वीडियो देखिए कि किस प्रकार की लाइफ होती है। मैंने एक सैनिक स्कूल की दिनचर्या का वीडियो बनाया है, सुबह साढ़े चार से लेकर रात को ग्यारह बजे तक <clears throat> आपके बच्चे का P S L V, G S L V rocket बना रहेगा, दौड़ ही रहा होगा वो, आधे घंटे की ब्रेक है, एक घंटे की ब्रेक है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ब्रेक नहीं है। एक बार इस रूटीन में आ गया बच्चा, फिर वो वंदे भारत की तरफ आ गया हाई स्पीड में। लेकिन ये ज़रूरी है, मैंडेटरी है, और जो बच्चा कोप अप नहीं कर पा रहा है, अगर आपने उसको मेंटली साइकोलॉजिकल तौर पर तैयार नहीं किया है, he will not be able to take it. So dates हमने ध्यान रखनी है। 24 जुलाई जब प्रिंसिपल सर ने कम, वो कमिट किया है कि 24 जुलाई को हमारा सेशन शुरू होगा, तो आगे आने वाले 2 या 3 दिन में जिस जिस व्यक्ति को कॉल आना है आ जाएगा, मेल आना है आ जाएगा, आप अपना तैयारी कर लें। उसके बाद आप मेडिकल जाएंगे, मेडिकल में अस्पताल का नाम दिया होगा, वो मेडिकल का फॉर्म, वो स्कूल फिर सारा चीज़ आपको गाइड करेगा। कर्नल अमरदीप, मेरी कंपनी जो Winning Edge है, हम इसमें कोई इसमें भागीदार नहीं। हमारे ऑनलाइन कोर्स चल रहे हैं, मैं अपने बिजनेस की बात कर रहा हूँ। आपका बच्चा अगर अभी अगले साल की तैयारी कर रहा है, ऑनलाइन करें, ऑफलाइन देहरादून में कोर्स चल रहा है वो ज्वाइन करें, और आर I am C की जो किताबों की सीरीज़ है, क्वेश्चन पेपर और मॉक टेस्ट सीरीज़, वो हमारी आ गई, ई बुक आ गई है, जिसको आप खरीद सकते हैं। इसका लिंक आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, और प्रिंटेड बुक भी आ जाएंगी हमारे, और सप्ताह भर का समय लगेगा। धीरे धीरे करके हम अपग्रेड कर रहे हैं। और अभी हम क्या कर रहे हैं, जो तीसरी और चौथी में जिनके बच्चे पढ़ रहे हैं वो अभी जाग जाएं। ये सारा जो कोर्स है मैं आपको वीडियो कोर्स बना के देने वाला हूं। बहुत सारे वीडियो कोर्स आपको मिलेंगे, लेकिन जो हम पैकेज देंगे वो नहीं मिलेगा। मान लीजिए ये कोर्स 100 रुपये का है, पूरा मेरा जो ऑनलाइन 100 रुपये का है नहीं, वो केवल उदाहरण गणित में ऐसे दिए जाते हैं। और मैं वीडियो कोर्स बोलता हूँ 20 रुपये का आप वीडियो कोर्स लेते हो, आप बोलोगे सर हमारे तो 120 रुपये खर्च हो गए, तो मैं कहूँगा नहीं, अगर आप वीडियो कोर्स 20 रुपये का लेते हैं और अगले साल मेरे पास ऑनलाइन कोर्स करने के लिए आते हैं तो 100 रुपये में से 20 रुपये माइनस करके आपको 80 रुपये ही खर्च करने पड़ेंगे। ये हम सुविधा आपको देने वाले हैं। ये उन पेरेंट्स के लिए है जो कहते हैं, अभी कईयों का आता है मेरे पास कि थर्ड में पढ़ रहा है बच्चा, आप उसको कोर्स में ज्वाइन कर रहे हैं, अरे हम पांचवी की गणित पढ़ा रहे हैं, क्यों अपने बच्चे की आप जान लेने पर तुले। ऐसे लोगों के लिए ये जो वीडियो कोर्स है एक वरदान साबित होगा। आप वीडियो कोर्स करिए, अपने टाइम पे करिए, मम्मी पापा भाई बहन कोई भी कर सकता है, और वो करके अपने समय में बच्चे को बढ़ाए, थोड़ा थोड़ा करके। ये वीडियो कोर्स एक साल बच्चा करेगा, 3 महीने में सारा कंटेंट हो जाता है, तो 2 बार ही आप करके आ सकते हैं, 2 से 3 बार भी कर सकते हैं। और फिर जब वो ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करता है, यकीनन वो 230 से 250 के ब्रैकेट में आ चुका है, क्योंकि वो तैयारी करके आ रहा है। तो ये अभी स्ट्रैटेजी हम बदली करने वाले हैं। अभी मेरे पास तो बिल्कुल अनगढ़ हीरे आते हैं कि भाई ये रहा हमारा हीरा है, बिल्कुल सारे बच्चे हीरा हैं, मम्मी से पूछो तो सारे के बच्चे हीरे ही हैं, लेकिन वो कुछ तो कोहिनूर बन जाते हैं, कोई बेचारे छोटा मोटा अंगूठी टाइप के बन पाते हैं। लेकिन जो ये स्ट्रैटेजी है, लंबी स्ट्रैटेजी है, बच्चे को प्रेशर ना करें, अपने टाइम पे 3 महीने का कोर्स है, एक साल में आधा आधा घंटा करके भी करेगा, कर लेगा। और हम आपको पे प्रोटेक्शन देंगे कि जो 20 रुपये आपने हमें जमा कर दिए हैं, उसके बाद हम फिर से 100 रुपये नहीं लेंगे, 20 रुपये आपकी फीस में एडजस्ट कर देंगे, ताकि आपकी पॉकेट पर ज़्यादा जोर ना पड़े। और एक साल की फीस में आपका बच्चा 2 साल एक सिस्टमेटिक तैयारी कर रहा है।
ऑनलाइन पे जो हम कोर्स डाल देंगे, जैसे इस प्रकार के वीडियो हैं, हम ये वीडियो भी आपको डालते रहेंगे, सारी चीज़ें आपको एक जगह पर मिल जाएंगी, आपको फिर कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है। फॉर्म कैसे भरना है, एज कैसे कैलकुलेट करनी है, आधार कार्ड कैसे करना है, ये कैसे लिंक करना है, सर्विस सर्टिफिकेट कैसे बनाना है, ये सब चीज़ें बड़ा आपको आसानी हो जाएगी। So be prepared, it will take another fifteen days. बहुत हमारी टीम काम कर रही है, मैं फौजी व्यक्ति हूँ, मुझे तो आता नहीं था बिजनेस करना, भी सीख रहे हैं, आप लोग सिखा रहे हैं, तो ये भी कर रहे हैं। तो बनस सैनिक स्कूल के चक्कर में मैंने आपको वीडियो कोर्स भी सेल कर दिया <laughs> बड़ी चतुराई है। इसी प्रकार से अपने बच्चे का ध्यान रखें। बनस सैनिक स्कूल है, कोई भी सैनिक स्कूल है, उसमें जाने से पहले जो सोचने लायक बातें हैं वो आप करें। बहुत ज़्यादा व्यथित ना हो, चिंतित ना हो। आपके बच्चे का नाम नहीं आया, जैसे मैंने बताया था पिचहत्तर हज़ार बच्चों ने रिटर्न एग्जाम क्लियर किया है, <clears throat> पाँच हज़ार ही ज्वाइन करेंगे किसी न किसी जगह, सत्तर हज़ार बेचारे रह जाएंगे, क्लियर कर लिया फिर भी नहीं गए, कहीं दो सौ दस वाले भी रह जाएंगे, दो सौ बीस वाले भी, कोई नहीं, इनको हम नाइन्थ में देख लेंगे। और मैंने कहा जो बहुत चतुर है वो आर आई एम सी का एग्जाम दे सकते हैं, एग्जाम तो दे दो ना, तो थोड़ी आपने सेलेक्टिव होना है, लड़ाई में शामिल तो है भाई साहब। तो ये आपने कार्रवाई करनी है। अगर आपको <laughs> अपने बच्चे से बदला लेना है, उसको बोलो भाई आर आई एम सी का एग्जाम दे, बड़े पढ़ पढ़ के बेचारे का वो हो जाएगी। लेकिन ये जब पढ़ाई करता है, ये पढ़ के उसका स्टैंडर्ड, क्योंकि आर आई एम सी के लिए जो जी एस पढ़ रहा है वो एन डी ए के लिए भी काम आएगा। तो हमने अल्टीमेटली इन सबको एन डी ए में जब भेजना है या कहीं अपने करियर में जाना है। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस कर लिया हमने, बिजनेस भी डिस्कस कर लिया, आर आई एम सी भी डिस्कस कर लिया। सैनिक स्कूल में जब आपका बच्चा जाता है या आर आई एम सी में जाता है, अब कई पेरेंट्स का है कि हमें तो सिविल सर्विसेज में भेजना बच्चे को, लेकिन हम चाहते हैं यहाँ पर डिसिप्लिन सीख के आए, तो वो बिल्कुल सही है, शत प्रतिशत आपका बच्चा डिसिप्लिन सीख जाएगा, अपने पैरों पे खड़ा हो जाएगा, हिम्मती हो जाएगा, एकदम पूरा शेर हो जाएगा मेंटली। उसके बाद क्या होता है, सैनिक स्कूल कहता है आपने एनडीए का एग्जाम देना है, पास होना है या नहीं होना है आपके हाथ में। आरआईएमसी भी कहता है भाई जितनी मैंडेटरी अटेम्प्ट है आप देंगे, नहीं अगर निकल गए और ज्वाइन नहीं किया तो पैसे वापस लेंगे, लेकिन अगर बच्चा निकलेगा ही नहीं तो फिर क्या है, बोलो बच्चा सिलेक्ट ही नहीं हुआ है। उसके बाद बच्चा अपना नॉर्मल ग्रेजुएशन कर सकता है, नॉर्मल कोई इंजीनियरिंग कोर्स कर सकता है, सिविल सर्विसेज सब कर सकता है। कईयों के दिल में आया कि सैनिक स्कूल भेज दिया मतलब मेरा बच्चा सेना में जाएगा ही जाएगा, ये भ्रांति अपने दिल से आप निकाल दें। अब सैनिक स्कूल इंजीनियरिंग की तरह तैयारी नहीं करा रहा है और बाकी उसकी तैयारी नहीं कर रहा, लेकिन आरआईएमसी के आप डॉक्टर्स भी देखेंगे, सिविल सर्वेंट्स भी देखेंगे और इंजीनियर्स भी देखेंगे, बहुत लोग निकलते हैं, बड़ा डिसिप्लिन है, टाइम मैनेजमेंट उनका बहुत ही बढ़िया होता है। उन्हें पता है एग्जाम की तैयारी में स्मार्ट स्टडी कैसे करना है, बिल्कुल चतुर हो जाते हैं और जीवन में हारेंगे नहीं, ये आपने ध्यान रखना है। तो मुझे लगा कि इस वीडियो में ये दो तीन चीज़ें बताना ज़रूरी है। Thank you, bye bye and जय हिंद।